कीलक स्त्रोतम, कीलक स्त्रोत्र का पाठ हिंदी में। कीलक स्त्रोत्र का पाठ करने से माता रानी की विशेष कृपा प्राप्त होती है। यह स्त्रोत्र सौभाग्य, आरोग्य, संपत्ति, शत्रुनाश तथा परम मोक्ष को देने वाला है। महर्षि मार्कंडेय जी बोले, निर्मल ज्ञान रूपी शरीर धारण करने वाले, देवत्रयी रूप दिव्य नेत्र वाले, जो कल्याण प्राप्ति के हेतु है तथा अपने मस्तक पर अर्धचंद्र धारण करने वाले हैं, उन शंकर जी को मैं प्रणाम करता हूँ। जो मनुष्य इस कीलक मंत्रों को जानता है वही पुरुष कल्याण को प्राप्ति करता है। जो अन्य मंत्रों को जाप कर केवल सप्तशती स्त्रोत से ही देवी की स्तुति करता है, उसको इसे ही देवी की सिद्धि हो जाती है। उन्हें अपने कार्य की सिद्धि के लिए दूसरे साधन की आवश्यकता नहीं रहती है। बिना जप के ही उनके उच्चाटन आदि सब काम सिद्ध हो जाते हैं। लोगों के मन में शंका थी कि केवल सप्तशती की उपासना से अथवा सप्तशती को छोड़कर अन्य मंत्रों की उपासना से भी समान रूप से कार्य सिद्ध हो जाते हैं। तब इनमें से कौन सा साधन श्रेष्ठ है? लोगों की इस शंका को ध्यान में रखकर भगवान शंकर ने अपने पास आए हुए जिज्ञासुओं को समझाया कि यह सप्तशती नामक संपूर्ण स्तोत्र ही कल्याण को देने वाला है। इसके पश्चात भगवान शंकर ने चंडिका के इस सप्तशती स्तोत्र को गुप्त कर दिया। अतः मनुष्य इसको बड़े पुण्य से प्राप्त करता है। जो मनुष्य कृष्ण पक्ष की चौदस अथवा अष्टमी को एकाग्रचित होकर देवी को अपना सर्वस्व समर्पित करता है और फिर उसे प्रसाद के रूप में ग्रहण करता है, उसी पर माँ दुर्गा प्रसन्न होती है, अन्यथा नहीं। इस प्रकार सिद्धि के प्रतिबंधक रूप कीलक के द्वारा भगवान ने इस स्त्रोत को कीलित कर दिया। जो पुरुष इस सप्तशती को निष्कीलन करके नित्य पाठ करता है वह सिद्ध हो जाता है। वही देवों का पार्षद होता है और वह गंधर्व होता है। सर्वत्र विचरते रहने पर भी उस मनुष्य को संसार में कहीं भी कोई डर नहीं होता है। वह आप मृत्यु के वश में नहीं पड़ता और मरकर उसे मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है। किंतु इस कीलक की विधि को जानकर ही सप्तशती का पाठ करना चाहिए। जो ऐसा नहीं करता है वह नष्ट हो जाता है। कीलन और निष्कीलन संबंधी जानकारी के पक्ष या स्रोत निर्दोष होते हैं और विद्वान पुरुष इस निर्दोष स्रोत का ही पाठ आरंभ करते हैं। स्त्रियों में जो कुछ सौभाग्य आदि दिखाई देता है वह सब इस पाठ की कृपा से ही है। इसीलिए इस कल्याणकारी स्तोत्र का सदा पाठ करना चाहिए। इस स्तोत्र का धीरे धीरे पाठ करने से अल्प फल की प्राप्ति होती है, इसीलिए उच्च स्वर से इसका पाठ करना चाहिए। जिस देवी के प्रसाद से ऐश्वर्य, सौभाग्य, आरोग्य, संपत्ति, शत्रुनाश तथा परम मोक्ष की प्राप्ति होती है, उस देवी की स्तुति अवश्य करनी चाहिए। इति कीलक स्त्रोतम समाप्तम।
कीलक स्त्रोत पाठ करने से अत्यधिक लाभ होता है। इससे भाग्य उदय होता है, शत्रु का विनाश होता है, कार्य आसानी से पूरा हो जाता है, उत्तम स्वास्थ्य की प्राप्ति होती है और व्यक्ति को मोक्ष की प्राप्ति भी होती है।